So, Hello Students तो आज की इस वीडियो में हम एक डिफ्रेंस करेंगे बिटूर्ग कीराज, पाइटॉर्च एटेंसर फ्रो यह डिफ्रेंस जो है यह आपको काफी बच्चों की प्रोब्रेंस रह चुगा है कि कीराज पाइटोर्च और टैंसर फ्रो में डिफरेंस है या करते तिनों डीव लर्निंग प्रोसेजिस है डीव लर्निंग हाई डेटा सेट्स के ओपर काम करते हैं और पाइटोर्च वहाँ पी लेवल के ओपर काम करते हैं और जो tension flow है वो high or low दोनों पर काम कर सकते है जो next difference है हमारा हो है architecture का जो कीराज का architecture है वो बहुत simple है readable है आप उसको easily हम सीख सीख पाएंगे आप easily उसे और जो pi torch का है वो complex है architecture less readable और tension आप उसको बहुत vast network है neural networks जैसे आप चोच सकते हैं बहुत complex structure होते हैं हमारी tensor flow का next difference third difference होगा हमारा data sets जो कीराज है और smaller data sets के ओपर काम करता है वो जो pi torch है वो large data sets और high performance देते हैं हमें और जो tensor flow है वो भी हमारी large data sets और high performance जो debugging है कीराज में simple network करते हैं debugging की आमें कोई जरूरत नहीं है जो pi torch का है वो good debugging capabilities called करके रखता है अपने पास debugging में बहुत अच्छा है pi torch टैंसर फ्रों में हम debugging कर ही नहीं सकते difficult to conduct debugging क्योंकि इसका structure होता है वो बहुत ही complex होता popularity जो कीराज है वो most popular python library हम deep learning के लिए इस्तिमाल करते हैं और machine learning के लिए जो seven most है वो हमारी टैंसर फ्रों जो second नमबर बें आती है हमारी popularity में और थर्ड नमबर बें वीडल वाली pi torch तो अब बात कर लेते हैं कि speed लिए तो कीराज की speed है वो slow है और low performance लेगिन हमारी pi torch तो टैंसर फ्रों है यह हमारी high speed और fast speed को old करते हैं और इनकी फ्रों में जो है बहुत high वे थी इस्तिमाद कर लेते हैं कि राज रिटन इन किराज इस रिटन इन python pi torch and pi torch is returning lower and tensor pro is returning c++ qda python इससे next बात करेंगे जो हमारा कीराज है google ने develop किया है हमारा कीराज को और जो pi torch है उसको हमारी facebook ने develop किया है और जो tensor flow है उसको google ने develop किया है कीराज और tensorflow को हमारे google ने develop किया है और pi torch को develop किया है facebook so thank you guys I hope you will understand the difference between the कीराज, pi torch and tensorflow so thank you guys we will meet in our next video